आप लोग इस तरीके का पॉडकास्ट वीडियो बना के लाखों में अर्निंग कर सकते हैं। आप लोग देख सकते हैं इस चैनल पे लाखों में सब्सक्राइबर है और इस चैनल का वीडियो मैं दिखाऊँ तो आप लोग पॉपुलर वीडियो में देख सकते हैं, करोड़ों में लाखों में व्यूज़ है। आप लोग भी इस तरीका का वीडियो बना के लाखों में व्यूज़ कमा सकते हैं, अर्निंग भी कर सकते हैं बिना फेस दिखा के।
आप लोग भी इस तरीके का पॉडकास्ट वीडियो बना के लाखों में सब्सक्राइबर गेन कर सकते हैं, लाखों में अर्निंग कर सकते हैं। तो आप लोग कैसे इस टाइप का पॉडकास्ट वीडियो बना सकते हैं, आज के वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगी। आप लोगों को कैसे पॉडकास्ट वीडियो डाउनलोड करना है, कहां से आपको डाउनलोड करना है, कैसे आप लोग वीडियो को एडिट करेंगे, कैसे आप लोग सबटाइटल ऐड करेंगे, कौन एप्लीकेशन की मदद से आपको एडिट करना है, किस एप्लीकेशन के मदद से आप सबटाइटल ऐड कर सकते हैं।
कैसे पोस्ट बताऊंगी आज के
तो आप लोग वीडियो में बने रहिए। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा, चैनल पर नए आए तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो चलिए आगे मैं आप लोगों को बताऊंगी आप लोग कैसे ऐसे कॉपीराइट क्लेम से बच सकते हैं।
कैसे।
तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं।
आपको यूट्यूब पे सर्च करना है पॉडकास्ट वीडियो, फिर आप लोगों के सामने बहुत सारा पॉडकास्ट वीडियो आ जाएगा। आपको जो पसंद, जो वायरल पॉडकास्ट है आप लोग ले सकते हैं। तो चलिए मैं यहाँ पर सर्च कर लेती हूँ विराट कोहली पॉडकास्ट। फिर मैं यहाँ से कोई भी एक वीडियो डाउनलोड कर लेती हूँ, आप लोग भी डाउनलोड कर लीजिएगा। मैं आपको बता नहीं सकती हूँ कि आप लोग कैसे डाउनलोड कर सकते हैं, नहीं तो मुझे कॉपीराइट क्लेम आ जाएगा। तो आप लोग डाउनलोड कर लीजिएगा। डाउनलोड हो जाने के बाद आपको vn application को ओपन करना है। ओपन करने के बाद कुछ इस तरीका का इंटरफेस खुलेगा। फिर आपको प्लस आइकन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद न्यू प्रोजेक्ट पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको पॉडकास्ट वीडियो ले लेना है, जो वीडियो आप लोग ने डाउनलोड किया है। फिर आपको नीचे ब्लू आइकन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद हम लोग जो वीडियो डाउनलोड किए थे वो आ चुका है। फिर आप ऊपर यहाँ पर देख सकते हैं ओरिजिनल पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर टिकटॉक रेशियो आपको चूज़ करना है। चूज़ करने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं विराट कोहली फ्रेम से बाहर हो गए हैं। तो इसको क्या करना है, जितना दूर विराट कोहली का सीन आ रहा है आपको उतना दूर अच्छे से देख के स्प्लिट करना है। स्प्लिट करने के बाद कुछ इस तरीका से आपको वीडियो को बीच में रखना होगा। कुछ इस तरीका से आपको नेक्स्ट भी जहाँ से सीन चेंज हो रहा है फिर से आपको इसी तरीका से वीडियो को कट लगाना है। कट लगाने के बाद फिर आपको इसी तरीका से फ्रेम को पकड़ के कुछ इस तरीका से आपको बीच में कर देना होगा। इसी तरीके से आपको सब वीडियो को अच्छे से एडिट करना होगा। एक एक पार्ट को जहाँ जहाँ सीन चेंज हो रहा है आपको उसी तरीका से वीडियो को बीच में रखना है। रखने के बाद आप लोग अच्छे से वीडियो को एडिट कर लीजिएगा।
एडिट हो जाने के बाद आपको वीडियो को एक्सपोर्ट कर लेना है। तो आपको ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको वीडियो को एक्सपोर्ट कर लेना है।
एक्सपोर्ट हो जाने के बाद फिर आपको मैं नेक्स्ट एप्लीकेशन के बारे में बता रही हूँ, जिससे आप अब सबटाइटल ऐड कर सकते हैं। तो आपको प्ले स्टोर से ऑटोमेटिक सबटाइटल कैप्शन को डाउनलोड कर लेना है प्ले स्टोर से। फिर कुछ इस तरीका का इंटरफेस खुलेगा, ऐड आएगा, आपको स्किप कर देना है। फिर क्रिएट प्रोजेक्ट पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको वीडियो ले लेना है। वीडियो लेने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं इस आइकन पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको ड्यूरेशन पूरा कर देना है। करने के बाद फिर राइट पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर कुछ ऐड आएगा, आपको स्किप करना है। फिर यहाँ पर देख सकते हैं आपको लैंग्वेज सिलेक्ट करने का ऑप्शन आ रहा है, तो आपको इंग्लिश इंडिया पे सिलेक्ट करना है। यहाँ पर बहुत सारा ऑप्शन है, तो आपको इंग्लिश इंडिया सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद आपको जनरेट सबटाइटल पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं दो लैंग्वेज आएगा, एक पूरा हिंदी में सबटाइटल होके आएगा और एक इंग्लिश में। तो आप दोनों में से कोई एक कर सकते हैं। तो चलिए मैं यहाँ पर हिंदी कर लेती हूँ। आपको हिंदी पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको कुछ ऐड आएगा, फिर आपको कुछ देर वेट करना होगा, फिर आपका जो सबटाइटल है बन के रेडी होके आ जाएगा। तो चलिए मैं यहाँ पर क्लिक कर देती हूँ। क्लिक करने के बाद कुछ ऐड आएगा, स्किप कर देना है। रेडी हो जाने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर बहुत सारा ऑप्शन आ रहा है। आप फॉन्ट को चेंज कर सकते हैं, फॉन्ट का कलर, शैडो सब यहाँ पर चेंज कर सकते हैं। नीचे आप ऑप्शन देख सकते हैं। आप यहाँ पर कोई भी कलर सिलेक्ट कर सकते हैं। तो चलिए मैं यहाँ पर आपको कलर सिलेक्ट करके दिखाती हूँ। आप कोई भी यहाँ पर कलर सिलेक्ट करके आपका सबटाइटल में ऐड कर सकते हैं। तो चलिए मैं येलो रख देती हूँ। फिर मैं इसका फॉन्ट भी थोड़ा चेंज कर देती हूँ। तो चलिए मैं ये वाला फॉन्ट रख देती हूँ। रखने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं टेक्स्ट साइज का ऑप्शन आ रहा है, तो आप इसको कम बेसी कर सकते हैं। मैं एक बात बता देती हूँ, यहाँ पर सब ऑप्शन है, लेकिन यहाँ पर ऊपर जो सबटाइटल देख सकते हैं उसका पोजीशन मुझे यहाँ पर शो नहीं किया। आप लोग को अगर शो करे तो आप लोग सबटाइटल को आप लोग नीचे एडजस्ट कर लीजिएगा। हो जाने के बाद आपको ऐड सबटाइटल पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप लोग देख सकते हैं मेरा जो सबटाइटल का पोजीशन है वो थोड़ा ऊपर है, आप लोग नीचे कर लीजिएगा ऑप्शन शो होने पे। ऊपर थ्री डॉट पे क्लिक करके आप यहाँ से भी वीडियो को एक्सपोर्ट कर सकते हैं। ऊपर आप लोगों को ऑप्शन शो हो रहा है, आप लोग वहाँ से भी वीडियो को एक्सपोर्ट कर सकते हैं। वीडियो एक्सपोर्ट हो जाने के बाद मैं आपको ओपन करके दिखाती हूँ वीडियो कैसे बना है। तो देख सकते हैं वीडियो बन के रेडी हो चुका है।
I hope आप लोगों को समझ आया होगा आप लोगों को वीडियो को कहाँ से डाउनलोड करना है, कैसे एडिट करना है, कैसे सबटाइटल ऐड करना है, आप लोग कॉपीराइट से कैसे बच सकते हैं। आप जिस चैनल से वीडियो को डाउनलोड करेंगे उस चैनल को आपको छोटा सा एक क्रेडिट देना होगा। क्रेडिट देने से आप लोग कॉपीराइट क्लेम से बच सकते हैं। आप लोग क्रेडिट कैसे देंगे, आप लोग जब वीडियो को एडिट करेंगे तब आप लोग को छोटा सा एक टेक्स्ट यहाँ पर लिख देना होगा, नहीं तो आप डिस्क्रिप्शन में भी लिख सकते हैं।
I hope आप लोगों को आज का वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में।